एवरीवन, स्वागत आपका एक नई वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन गैस की बुकिंग आपको अपने व्हाट्सएप से कैसे करनी है। आपका मोबाइल नंबर चाहे रजिस्टर्ड हो चाहे नहीं हो, यदि रजिस्टर्ड नहीं है तो भी आपको अपने मोबाइल से, आपके व्हाट्सएप नंबर से आप आराम से बुक कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आपको मैं रजिस्टर करके दिखा दूंगा आपको मोबाइल नंबर को कैसे रजिस्टर करना है, उसका प्रोसेस भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप चैनल पे बने रहिए और आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट मिलते रहें। अभी बात आती है कि एक मैंने जो मोबाइल नंबर सेव कर रखा है इंडियन गैस के नाम से, जो मैंने व्हाट्सएप पे ओपन कर रखा है, ये मोबाइल नंबर भी आपको वीडियो के एंड पे मिल जाएगा, मैं आपको बता दूंगा ये नंबर भी। अभी मैं आपको पहले प्रोसीजर बता देता हूँ कैसे आपको बुक करना है, चाहे रजिस्टर्ड मोबाइल हो चाहे नहीं हो, कोई दिक्कत नहीं है। अभी आपको इसमें पहले आपको मैं बुक करके दिखाता हूँ क्या प्रोसीजर है। इसमें हाई टाइप कर देना है, हाई हेलो कुछ भी। ये टाइप करने के बाद वहाँ से आपके पास रिप्लाई आएगी। आपको लैंग्वेज चूज़ करना है तो आप हिंदी या इंग्लिश, इसमें भी आप कंफर्टेबल है वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने इंग्लिश कर दिया है। इसके बाद वहाँ पे आपके पास देखिए ये आएगा, sorry we could not find any LPG connection against your mobile number. अभी यहाँ पे ये कह रहा है कि भाई हमें इस पे कोई भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं मिल रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको जो एक्सप्लोर मोर मेन्यू है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। यदि आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड रहता तो आपको रिफिल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, एलपीजी रिफिल पे, यदि आपका रजिस्टर्ड है तो, और नहीं है तो भी आपको इसी पे क्लिक कर दीजिए, कोई बात नहीं, ठीक है। जैसे आपने रिफिल पे क्लिक किया, आपका ये फिर से दिखा रहा है कि facility current is not available, registered customer only. मतलब ये कह रहा है कि दूसरे नंबर के लिए फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, रजिस्टर्ड नंबर के लिए है। तो अभी रजिस्टर कैसे करना है उसका मैं प्रोसीजर बता देता हूँ। आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, आप घर बैठे आराम से, अभी इसी वीडियो में आपको बता रहा हूँ कैसे आपको रजिस्टर करना है। देखिए, would you like to register this mobile number, it will only takes two steps. आपको इसको यस कर देना है। आपको दो मिनट में आपका रजिस्टर हो जाएगा मोबाइल नंबर, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आपको कंज्यूमर आईडी डालनी है आपकी, ठीक है, सोलह डिजिट की कंज्यूमर आईडी, जो कि आपके पास आपकी जो एक इंडियन गैस की तरफ से एक जो पासबुक या टाइप की मिली होगी, कोई कॉपी टाइप की मिली होगी, जिसमें आपका ये कंज्यूमर नंबर या फिर ये आप कह सकते हैं रिलेशनशिप आईडी आपके पास रहती है, वो आपको यहाँ पे डालनी है। जैसे वो आपको यहाँ पे डाल देंगे, मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ कि आपकी कंज्यूमर ओब्लिक रिलेशनशिप आईडी डालने के बाद आपको सेंड कर देना है इसको।
अब यहाँ पे आपको ये पूछ रहा है कि आप इसका वेरिफिकेशन कैसे करेंगे। आपके पास यदि कोई भी पहले आपने गैस लिया है तो उसका सब्सक्रिप्शन वाउचर होगा या फिर आपका आधार नंबर, आप इन दोनों में से किसी से भी आप वेरीफाई करवा सकते हैं, जैसे सब्सक्रिप्शन वाउचर से या फिर आधार नंबर से। तो मैं आधार नंबर कर दे रहा हूँ। यहाँ पे आधार नंबर करते ही आपको यहाँ पे लास्ट की चार डिजिट आपको डालनी है आपके आधार नंबर की। आपके आधार कार्ड है उसकी लास्ट चार डिजिट डालनी है और वो डाल के आपको सेंड कर देनी है। वो जैसे ही आप सेंड करेंगे आपके पास उसी स्टेप में आपका फ़ोन वो आ जाएगा। यदि आपने सही डाला है, आपका जो इंडियन गैस का जो अकाउंट ओपन किया था उस टाइम जो आधार नंबर डाला था वो आपका सेम है जो आप अभी डाल रहे हैं, तो आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर हो जाएगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब उसके बाद आप आराम से Gas Booking आपके मोबाइल से व्हाट्सएप से ही कर पाएंगे। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये जो नंबर है ये क्या नंबर है जिसमें हम व्हाट्सएप पे मैसेज सेंड कर रहे हैं। इस पर आ जाते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये नंबर है इसका seven five double eight double eight double eight two four, पिचहत्तर अठासी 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 चौबीस, ठीक है, ये नंबर है। ये आपको सेव कर लेना है जिस भी नाम से आप सेव करना चाहते हैं। उसके बाद जो प्रोसेस मैंने बताए हैं, जो स्टेप्स मैंने बताए हैं वो पूरे फॉलो करना है। आप आराम से अपने मोबाइल नंबर भी रजिस्टर कर सकते हो, आप अपनी Gas Booking भी कर सकते हो।